किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसों की एक हाइब्रिड उन्नत वैरायटी के बारे में, जिसकी पैदावार काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है और रोगों के प्रति भी काफ़ी सहनशील वैरायटी है। तो उसी वैरायटी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आप इस साल सरसों की खेती कर रहे हैं तो इस वैरायटी को आपको ज़रूर लगाना चाहिए, ताकि आपको अपने खेत से आप अधिक से अधिक पैदावार ले सकते हो। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे लिंक पर दी हुई लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अगर उस वैरायटी के नाम की बात करें तो वह वैरायटी का नाम है धान्या कंपनी का MJ1 सरसों। दोस्तों, धान्या कंपनी का MJ1 सरसों और MJ2 सरसों आता है, लेकिन MJ1 वाला जो सरसों है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हाइब्रिड वाला सरसों है, यानी कि ये हाइब्रिड किस्म की सरसों है जिसकी लंबाई अधिक होती है और ये ज़्यादा दिनों वाली फसल है। अगर MJ1 धान्या की विशेषताओं की बात करें तो इसमें पौधे की ऊंचाई लंबी होती है और इसमें फलियों का फुटान ज़मीन से शुरू होने लग जाता है और इस वैरायटी में पौधे में फलियां गुच्छेनुमा आती है, जिससे कि आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैदावार देखने को मिलती है। और एक पौधे में एक कली के अंदर 12 से 15 दाने देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यह वैरायटी रोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशील वैरायटी है एवं धान्या कंपनी का MJ1 पाले के प्रति भी सहनशील है। जैसे कि ठंड पड़ने के कारण जो ठंड से पैदावार कम होती है, इसमें ऐसा कोई भी प्रतीत देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा इसमें तेल की मात्रा भी ज़्यादा पाई जाती है, यानी कि MJ1 में तेल की मात्रा बयालीस परसेंट तक पाई जाती है। इसके अलावा अगर MJ1 धान्या की बीज दर की बात करें तो आपको एक पैकेट को एक बीघे में डालना है, यानी कि एक एकड़ में ना डाल के एक बीघे में डालना है। MJ1 एक के जी प्रति बीघा इसकी बीज दर रहेगी। और अंत में जाकर अपन अब MJ1 सरसों की पैदावार की बात कर लेते हैं तो MJ1 धान्या की सरसों की पैदावार सात क्विंटल प्रति बीघा और चौदह क्विंटल प्रति एकड़ निकलेगी। इस प्रकार से अगर आप सरसों में टाइम पे सल्फर, जिंक सल्फेट और माइक्रोराइजा खाद, ह्यूमिक जैसे खादों का प्रयोग करते हैं तो इससे भी आप ज़्यादा पैदावार निकाल सकते हैं। ये खेत के ऊपर, पानी के ऊपर और खाद उर्वरक के ऊपर निर्भर करता है। तो दोस्तों, आप कौन सी सरसों की बुआई करती हैं, आप हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइए। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।